अनी ट्रैप कर आम आदमी को रेप के मामले में फसाने वाले मास्टर माइंड रिटायर फॉजी समेट 6 सदस्य गिरफतार गिरफतार आरोपियों के कबजे से 3,5 लाख रूपिये, 5 मोबाइल फोन, 2 चेक, 50,000 के स्टाम्प बरामद मिस्ट कॉल से आम आदमी को जाल में फसाती थी महिला सदस्या मिस्ट कॉल के बाद पुरुश करता था महिला के फोन पर बात महिला भोले भाले लोगों को बुला कर ले जाती थी कमरे में कमरे में घुसते ही महिला के साथ ही बोल देते थे धावा महिला द्वारा फसाए गई युवकों के साथ गिरोह के लोग करते थे मारपीट युवकों को रेप के मामले में फसाने का दर दिखा कर करते थे अवैद वसूली अब तक बुलंद शहर के आधा दर्जन से अधिक लोगों को फसा कर वसूल चुके हैं 8 लाख रुप्य आज स्वार्ट टीम और बुलंद शहर कोतवाली देहाद पुलिस ने किया एक महिला समेट 6 लोगों को गिरफतार एक विक्ती द्वारा ये गोपनिय सूचना दी गई थी कि उनके साथ एक हनी ट्रैप का केस हुआ है सूचना पर एसोजी कोतवाली देहाद और सलेमपूर थाने की पुलिस को लगाया गया था जब जिन लोगों ने घटना करी थी उनको उनसे जब पूछताच की गई तो इनके द्वारा बताया गया कि एक गिरोह के रूप में काम करते हैं और अनसस्पेक्टिंग लोगों को एक महिला के मादियम से ट्रैप करते हैं उनको किसी एक स्थान पर ले जाकर फिर उनको धंकी दी जाती है कि अब तुम पर रेप का मुकदमा दर्च कराया जाएगा और उन लोगों से फिर विए पैसे एटते हैं ये कुल छे लोग आज गिरफतार हुएं जिनमें एक महिला वह पांच अन्य लोग हैं जो महिला है वो पूर में हत्या के मुकदमे में जेल जा चुकी है इसके अलावा अन्य लोग भी इसमें इन्वार्ड है जिनका अच्छा खासा अपरादी की तिहास है पूस्ताच पे इन लोगों ने ये भी वताया कि ये फिर वादी से ही एक पार्च भी बरामद हैं दो चेक जो कि यह लोगों से ले लिये थे पैसे लेने के नाम पर और एक पचास रुपए का स्टैंप पेपर इनके पास से बरामद हुआ है इन छेयों लोगों को नियाई कभी रक्षा में भेजा जा रहा है इनके कुछ अन्य साथियों के भी नाम प पूश्ताज में नोख से गणने घटा करनी बताई है अब दो लोग हमारे सामने आए जिन्हों ने मुगत्मा पंजीकरत करा है कुछ लोग अभी लोग्लग्जा के चलते सामने नहीं आfly है उनको भी हम लोग कंविंस कर रहा है कि वो भी कि इन पेंपना पंजीकरत करना है